गोंद खाने से शरीर को मिलते हैं ढेरों फायदे। सर्दियों में इस तरह करें सेवन। सर्दियों में गोंद खाने से शरीर गर्म रहता है। गोंद से हड्डियां मजबूत होती हैं और हार्ट से संबंधित बीमारियों का खतरा कम होता है। आपको डाइट में गोंद ज़रूर शामिल करना चाहिए। नमस्कार, मैं हूं ईशा खान और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम। सर्दियों में gond ke laddu, पंजीरी और चिक्की लोग खूब खाते हैं। गोंद खाने में स्वादिष्ट होता है और इससे शरीर को ढेरों फायदे मिलते हैं। बबूल का गोंद खाने में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। आयुर्वेद में कई दवाओं में गोंद का इस्तेमाल किया जाता है। दवाओं की बाइंडिंग में भी गोंद मदद करता है। पेड़ के तने से जब रस निकलने लगता है और ये सूख जाता है तो गोंद बन जाता है। सूखने पर ये भूरा रंग का और काफ़ी कड़ा हो जाता है। आप जिस पेड़ का गोंद खाएंगे उसके औषधीय गुण भी गोंद में आते हैं। ठंड में आपको गोंद का सेवन ज़रूर करना चाहिए और ज़्यादातर लोग बबूल का गोंद ही इस्तेमाल करते हैं। ये बहुत पौष्टिक होता है और खाने में लड्डू और पंजीरी बनाने में बबूल का गोंद काफ़ी अच्छा होता है। अगर आप नीम के गोंद का सेवन करते हैं तो इससे खून की गति बढ़ती है और स्फूर्ति आती है। कई औषधियों में नीम के गोंद का इस्तेमाल किया जाता है। हड्डियों को मजबूत करने के लिए पलाश के गोंद का उपयोग किया जाता है। पलाश के एक से तीन ग्राम गोंद को मिश्री वाले दूध या आंवले के रस में साथ खाने से बल और वीर्य की वृद्धि होती है। जो लोग सुबह गोंद और आटे से बने लड्डू खाकर दूध पीते हैं उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। गोंद से बनी चीज़ें खाने से हार्ट की बीमारियों का खतरा कम होता है और मांसपेशियां मजबूत होती हैं। बच्चे के जन्म के बाद महिलाओं को gond ke laddu खिलाए जाते हैं। इससे दूध बनता है और प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए गोंद फायदेमंद माना जाता है। इससे रीढ़ की हड्डी मजबूत हो बनती है। गोंद खाने से शरीर में ताकत आती है और सर्दियों में गर्माहट लाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। आप गोंद को आटे की पंजीरी में मिलाकर खा सकते हैं। इसके लिए भुना आटा, मखाने, सूखे मेवे और चीनी को भुने हुए गोंद के साथ मिक्स करके पंजीरी बना लें। नारियल का पाउडर, सूखे खजूर, खुसखुस के दाने, बादाम और गोंद को घी में भुनकर लड्डू बना सकते हैं। ठंड में आप गोंद से चिक्की भी बना सकते हैं। चिक्की भी सर्दियों में काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। सर्दियों में gond ke laddu खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। आप आटे वाले लड्डू या किसी दूसरे लड्डू में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। हालांकि गोंद भूनते वक्त इस बात का ध्यान रखें कि गोंद ज़्यादा जले नहीं और कच्चा भी ना रहे। गोंद हो हमेशा गैस की फ्लेम कम करके ही भुनें। आपको हमारी स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।